Hello guys, how are you? Welcome to this lesson, welcome to my YouTube channel. Friends, आप तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बिकॉज हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारी वीडियो देख सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं, carbohydrates, जो Acacia और Agar है उस carbohydrates के बारे में हम इसके इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं। जो Acacia और Agar होता है उनका बायोलॉजिकल सोर्स कौन था, उनके सिनोनिम्स क्या होते हैं, डिस्क्रिप्शन, स्टैंडर्डाइजेशन, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, इस सब के बारे में इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। ओके, प्राइमरी मेटाबॉलिज्म जो कि pharmacognosy का लेक्चर हमारा फाइव स्टार्ट है, ओके, यूनिट फाइव के अंदर दिया गया है और D pharmacy फर्स्ट ईयर के अंदर और बी pharmacy फोर्थ सेम के अंदर ये दिया गया है। ओके, तो पिछले लेसन में हमने कार्बोहाइड्रेट, प्राइमरी मेटाबॉलिज्म के अंदर जो carbohydrate है, carbohydrate का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन का पार्ट देख लिया था। इस वीडियो के अंदर हम Acacia और Agar के बारे में पूरा डिटेल में जानकारी लेंगे। तो चलो लेक्चर को स्टार्ट कर देते हैं। Carbohydrates, ओके, carbohydrates के अंदर हमको क्या क्या देखना है। फर्स्ट Agar देखेंगे, सेकंड Acacia देखेंगे, थर्ड ट्रागाकांत देखेंगे, फोर्थ हनी देखेंगे। इनके जो बायोलॉजिकल सोर्स है, सिनोनिम्स है, डिस्क्रिप्शन है, स्टैंडर्डाइजेशन है, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट है, यूजेस है, उन सारे पॉइंट्स के बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में जानकारी लेने वाले। तो इजी नोट्स है फ्रेंड्स, इजी नोट्स है, इसे आप अच्छे से पढ़ लीजिए। एग्जाम में इसके अलावा पढ़ने की कुछ ज़रूरत नहीं और इसके आगे का भी कुछ नहीं आएगा, बस इतना पढ़ के जाओगे तो आप, आपको अच्छे मार्क मिल सकते हैं। तो चलो फर्स्ट देख लेते हैं Acacia। Acacia का जो सिनोनिम्स है फर्स्ट, ओके, Acacia का सिनोनिम्स देख लेते हैं। सिनोनिम्स क्या है इसका, गम Acacia और आकाश गम अर, अरबेसिया, ओके सॉरी गम Acacia उसका सिनोनिम्स है। बायोलॉजिकल सोर्स एंड फैमिली क्या होती है उनकी, फर्स्ट देख लेते हैं बायोलॉजिकल सोर्स। उसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या है हमारे पास, Acacia अरेबिसिया। ओके, फैमिली क्या है हमारे पास, लेगुमिनोसिया। ओके, लेगुमिनोसिया फैमिली किसकी, Acacia की। और उसकी केमिकल कंस्टिट्यूएंट यहाँ पर ही देख लेते हैं। चलो एक ही वीडियो के अंदर, मतलब एक ही स्लाइड के अंदर आपका पूरा पार्ट कवर हो सकता है, आधा पार्ट तो यहाँ पर कवर हो चुका है, कवर हो सकता है। ओके, उसकी केमिकल कंस्टिट्यूएंट क्या क्या होते हैं उसके अंदर, Arabian, okay, calcium, magnesium and K, potassium, salts of arabic acid present होते हैं। एंजाइम्स कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं, oxidase and peroxidase, okay, peroxidase, ये एंजाइम Acacia के अंदर प्रेजेंट होते हैं। उसके यूजेस देख लेते हैं, चलो उसके यूजेस सॉरी फ्रेंड्स, उसके यूजेस देख लेते हैं। फर्स्ट, फर्स्ट यूजेस क्या है उसका, डिम्यूलेसेंट इमोलिएंट। ओके, इमोलिएंट के अंदर इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट सस्पेंडिंग एजेंट के अंदर इसको यूज किया जाता है। इमल्सिफाइंग एजेंट के अंदर इसको यूज किया जाता है। बाइंडिंग एजेंट के अंदर इसको यूज किया जाता है Acacia को। और स्टेबलाइजिंग एजेंट के अंदर भी एजेंट कह के इसका यूज किया जाता है। तो इजी नोट से इसे आप अच्छे खुद से बना लीजिए। Suspending agent, emulsifying agent, binding agent, stabilising agent के अंदर इसका यूज किया जाता है। ओके, तो ये हो गया Acacia के बारे में, उसका synonym, biological source, family, chemical constituent, uses. Fine friends, आप सभी को पसंद, अ, समझ में आया?
चलो नेक्स्ट देख लेते हैं chemical test. Okay, first test कौन थी हमारे पास? लीड एसिटेट टेस्ट। इसके अंदर क्या होता है? An aqueous solution, aqueous solution के Acacia का हमारे पास एक्वियस सॉल्यूशन है, उसको ट्रीटेड करें किससे? With lead acetate solution. Lead acetate solution को उसको ट्रीटेड किया जाएगा। It yields a heavy white precipitate. तो वहाँ पर क्या फॉर्म होगा? हेवी व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। अगर वहाँ पर हेवी व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं हुआ होगा तो आपकी जो टेस्ट है आपकी टेस्ट फेल जाएगी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास borax test. An aqueous solution of acacia, acacia के एक्वियस सॉल्यूशन के अंदर हम क्या करेंगे? A strip translucent mass of treatment with borax, borax से उसको ट्रीटमेंट कर देंगे। ओके, नेक्स्ट हमारे से blue coloration due to enzyme. Okay, third test है हमारी। When the aqueous solution of acacia is treated with benzodiazepine in alcohol. Okay, जो हमारे पास Acacia का सॉल्यूशन है उसके अंदर हम बेंजाडाइन का सॉल्यूशन और अल्कोहल को डाल देंगे। ओके, फ्यू फ्यू ड्रॉप उसके डाल देंगे, डाल देंगे और few drops, few drops add hydrogen peroxide और हाइड्रोजन परऑक्साइड के भी फ्यू ड्रॉप्स हम उसके, उसके अंदर डाल देंगे। It gives rise to distinct blue colour. वो क्या देगा? ब्लू कलर हमारे पास फॉर्म होगा। अगर ब्लू कलर हमारे पास फॉर्म नहीं होगा तो आपकी जो टेस्ट है वो टेस्ट आपकी फेल जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी उसकी केमिकल टेस्ट Acacia की। इसे अच्छे से पढ़ लीजिए, अच्छे से उसकी नोट्स बना लीजिए। एग्जाम में यही लिखना है आपको, इसके अलावा ज़्यादा कुछ लिखने की जरूरत है, इजी नोट्स है। नेक्स्ट है हमारे पास सेकंड Agar. ओके, Agar के बारे में पढ़ लेते चलो। Acacia के बारे में आपको सब पता चल गया, मतलब सब आपकी क्लियर है डाउट्स। ओके, अगर कोई डाउट्स होगा तो मैं आप, मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता देना। ओके, सेकंड है हमारे पास Agar. बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है इसका? ड्राइड जेली। बायोलॉजिकल सोर्स क्या है? Dried jelly, substance of the red algae of Gelidium amansii. Okay, Gelidium, Gelidium amansii, ये नाम आप अच्छे से पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए, उसका बायोलॉजिकल सोर्स है। फैमिली कौन सी होती है Agar की? जेलिडियासिया। ओके, जेलिडिसिया, जेलिडिसिया उसकी फैमिली है। केमिकल कंस्टिट्यूएंट क्या क्या होते हैं इसके अंदर, क्या क्या प्रेजेंट होता है? Agarose and agaropectin. Okay, agarose and agaropectin इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। केमिकल कंस्टिट्यूएंट यूजेस क्या है इसके Agar के? यूजेस क्या है? इमल्सीफायर, इमल्सीफायर बोल के इसको यूज किया जाता है। ल्यूब्रिकेंट भी इसके यूज किया जाता है और कल्चर मीडिया के अंदर इसको यूज किया जाता है Agar को। And thickening agent, thickening agent को, एजेंट के अंदर भी इसको यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया Agar के बारे में, उसका biological force, biological source, family, chemical constituent and uses. इसे अच्छे से अच्छे से पढ़ लीजिए। फिफ्टी परसेंट पार्ट्स यहाँ पर हमारा खत्म हो चुका है, मतलब Agar के बारे में। नेक्स्ट पार्ट देख लीजिए, चलो उसका आगे का प्रिपरेशन ऑफ Agar. तो Agar का प्रिपरेशन यहाँ पर आप कैसे कर सकते हो। ओके, अच्छा पॉइंट है, इसे अच्छे से समझ लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, बाद में इसका नोट्स बना लीजिए। Preparation of agar, dissolve agar in hot double distilled water. Agar को डिजोल्व करना है आपको किसके अंदर? हॉट डबल डिस्टिल्ड वाटर के अंदर। तो वहाँ पर आपका Agar सॉल्यूशन तैयार फॉर्म होगा। तो उसको स्टीर करना है आपको, कितने? दो आवर तक उसको स्टीर करना है। स्टीर करने के बाद आप क्या करोगे? Pour solution into a Polystyrene petri dish. Okay, आपको सॉल्यूशन पोर करना है, पोर करना है किसके अंदर, पॉलीस्ट्रीन पेट्री डिश के अंदर। ओके, जिसकी डायमीटर 9 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। उसके बाद उसको ड्राई कर लीजिए। ड्राइंग करने आ, कितने मतलब कितने टेम्परेचर को आप ड्राई करेंगे, at the sixty degree Celsius for forty eight hours तक। ओके, उसको ड्राई कर लीजिए। ओके, वहाँ पर आपको एक फिल्म फॉर्म होगी। ड्राई करने के बाद उसको ड्राई करके स्टोर कर लेना। तो ऐसे अगर प्रिपेयर हो, होता है। नेक्स्ट है हमारे पास जोग्राफिकल सोर्स, मतलब ये आगर जो है कहाँ पे प्रोड्यूस हो सकता है, जापान के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, यूएसए के अंदर, न्यूजीलैंड के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर, कोरिया के अंदर और इंडिया के अंदर ये आगर जो है वो प्रोड्यूस हो सकता है, मतलब फॉर्मेशन हो सकता है आगर का। डिस्क्रिप्शन देख लेते चलो आगर का, आगर का डिस्क्रिप्शन। कलर कैसा होता है आगर का, येलोइश ग्रे और व्हाइट कलर आगर का होता है। ऑर्डर कैसे होते हैं, ऑर्डर लेस होता है, उसकी कोई ऑर्डर नहीं होती। टेस्ट कैसे होते हैं, मिलेजिनस टेस्ट, टेस्ट होती है उसकी। शेप कैसे होते हैं, स्ट्रिप, सीट्स, फ्लैस्क। ओके, उसके शेप होते हैं। साइज कैसे होते हैं, स्ट्रिप्स, जो स्ट्रिप्स शेप है उसकी साइज कितनी होती है, फोर एम एम वाइड होती है। शीट्स जो होते हैं उसकी साइज कितनी होती है, about forty five to sixty centimetre long. Okay, solubility देख लेते चलो अगर की। Insoluble in organic solvent. Okay, ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर इनसोल्युबल होते हैं, इनसोल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट और सोल्यूबल इन बॉइलिंग वाटर, और बॉइलिंग वाटर के अंदर ये सोल्यूबल होते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो ये हो गया उसका जोग्राफिकल सोर्स और डिस्क्रिप्शन, अच्छे से पढ़ लीजिए, अच्छे से नोट्स बना लीजिए। ओके, नेक्स्ट उसका केमिकल कंस्टिट्यूएंट देख लीजिए चलो आगार का। आगार का केमिकल कंस्टिट्यूएंट, सेल्यूलोज कितना परसेंट उसके अंदर प्रेजेंट होता है, तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट उसके अंदर सेल्यूलोज प्रेजेंट होता है। सिक्स सिक्स परसेंट नाइट्रोजन उसके अंदर प्रेजेंट होता है। एगारोज कितना एगारोज प्रेजेंट होता है और एगारोपेक्टिन उसके अंदर प्रेजेंट होता है। चलो उसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट देख लीजिए, उसको कैसे आइडेंटिफाई आप कर सकते हो। फर्स्ट देख ले चलो, boil 1.5 gram of drug with 100 ml of water. Okay, 100 ml of water के अंदर 1.5 ग्राम जो ड्रग है उसको बॉईल कर लीजिए एंड उसको कूल ठंडा होने के लिए रख लीजिए in room temperature. Okay, at room temperature में स्टिफ जेल इज प्रोड्यूस, वहाँ पर आपको जेल फॉर्म हो, आगार का जेल फॉर्म होगा, प्रोड्यूस होगा। ओके, सेकंड टेस्ट देख लीजिए, to zero point solution of agar, agar का zero point zero point two solution ले लीजिए इन वाटर के अंदर एंड उसके अंदर one M L of hot solution of tannic acid. Okay, tannic acid का one M L hot solution उसके अंदर ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद क्या होगा, नो प्रिसिपिटेट इज प्रोड्यूस, वहाँ पर प्रिसिपिटेट वहाँ पर फॉर्म नहीं होगा। थर्ड है mount of small quantity of powder in solution rhodamine red and examine microscopy के लिए। ओके, जो पाउडर है उस सॉल्यूशन के अंदर डाल दीजिए आगार का, कौन से सॉल्यूशन के अंदर, रिदेनियम रेड सॉल्यूशन के अंदर, और उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देख लीजिए। देखने के बाद अगर आपको वहाँ पर पिंक कलर वहाँ पर फॉर्म होता है तो आपकी टेस्ट पास हो गई, अगर पिंक कलर फॉर्म नहीं होता तो आपकी टेस्ट जो है तो टेस्ट फेल हो जाएगी। ओके, तो आई होप फ्रेंड्स आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो के अंदर कोई डाउट या प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना और इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब हमारे चैनल को जरूर कर देना। ओके, तो यहाँ पर हमने इस वीडियो के अंदर क्या देखा, Acacia और Agar के बारे में पूरा डिटेल में जानकारी देख लिया। तो इसके आगे के वीडियो के अंदर हम क्या देखेंगे, उसका आगे का पार्ट देख लेंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में नेक्स्ट topic के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।